सवाल नंबर एक, किस देश ने अपने एक फूल का नाम मोदी रखा है? दोस्तों, पिछले साल जुलाई में जब प्रधानमंत्री इजराइल यात्रा पर गए थे, तब वहां पर एक फूल का नाम उनके नाम पर रखा गया था। वहां पर इजरायली क्राइसंथमन के फूल को मोदी नाम दिया गया था। सवाल नंबर दो, किस लाइब्रेरी में किताबें पढ़ने के लिए पिंजरे में बंद होना पड़ता है? दोस्तों, डबलिन के मार्श लाइब्रेरी में बहुत ही दुर्लभ किताबें रखी हुई है, लेकिन 18वीं शताब्दी में इन किताबों को चोरी बढ़ने लगी, तो अब जो भी लोग इन किताबों को पढ़ना चाहते हैं उन्हें इसे पढ़ने तक पिंजरे में बंद किया जाता है। सवाल नंबर तीन, किस देश में एक भी न्यूज चैनल नहीं है? दोस्तों, ग्रीक देश में एक भी न्यूज चैनल नहीं है। वहीं नॉर्थ कोरिया में भी कोई न्यूज चैनल नहीं है। जो भी न्यूज फ्लैश होती है वो सरकारी चैनल द्वारा ही की जाती है। सवाल नंबर चार, बालाजी वेफर्स इतनी फेमस कैसे हुई? दोस्तों, बालाजी के मालिक का जन्म जामनगर जिले के छोटे से गांव में हुआ था। सबसे पहले उन्होंने सिनेमा घर में वेफर्स बेचना शुरू किया, उसके बाद एक मशीन खरीदी और फैक्ट्री शुरू की। उसके बाद बालाजी वेफर्स ने मुड़कर पीछे वापस नहीं देखा। आज इनका टर्नओवर 4200 करोड़ है। सवाल नंबर पाँच, किस देश में गंजे व्यक्ति को गंजे कहना अपराध है? दोस्तों, पुरुषों में गंजेपन की दिक्कत महिलाओं से ज्यादा देखी जाती है, लेकिन ब्रिटेन में अगर किसी ने ऑफिस में पुरुष को गंजा बोला तो यह सेक्सुअल हैरेसमेंट की श्रेणी में आएगा। एक मामले पर सुनवाई के दौरान यह फैसला किया गया था। सवाल नंबर छह, कौन सी कार रात में दिखाई नहीं देती? दोस्तों, दुनिया की सबसे काली कार BMW X6 Vanta Black है। आपको जानकर हैरानी होगी कि रात के समय इसकी हेडलाइट बंद कर दी जाए तो यह कार आपको अंधेरे में दिखाई ही नहीं देगी। सवाल नंबर सात, किन देशों की सेना में डॉल्फिन भी जासूसी का काम करती है? दोस्तों, यूक्रेन से जंग के बीच रूस ने अब डॉल्फिन मछलियों को भी मैदान में उतार दिया है। रूसी सेना ने इन मछलियों को ट्रेनिंग देकर काला सागर के नौसैनिक अड्डों पर निगरानी करने के लिए तैनात किया है। रूस के अलावा अमेरिकन नेवी के पास भी 75% डॉल्फिन है जो पानी में दुश्मनों को ढूंढने में मदद करती है। सवाल नंबर आठ, कौन सा जानवर दूसरे जानवर के बच्चों को गोद लेता है? दोस्तों, अगर कोई गिलहरी मर जाती है तो अन्य गिलहरी उसके बच्चों को गोद ले लेती है। बिल्कुल हम इंसानों की तरह उसकी देखभाल करती है। सवाल नंबर नौ, किस देश में सोने का होटल बनाया गया है? दोस्तों, वियतनाम की राजधानी हनोई में बने इस होटल का नाम डोल्से हनोई गोल्डन लेक है। 25 मंजिला वाले इस 5 स्टार होटल में 400 कमरे हैं। इस होटल की बाहरी दीवारों पर भी चौपन हजार वर्ग फीट में गोल्ड प्लेटेड टाइल्स लगी हुई है। सवाल नंबर दस, किस महिला ने सबसे ज्यादा बार रक्तदान किया है? दोस्तों, 117 बार रक्तदान करने वाली महिला का नाम मथुरा अशोक कुमार है, जो बेंगलुरु की रहने वाली है, जिन्होंने महिलाओं और सभी को रक्तदान करने के प्रति जागरूक करने के लिए रक्तदान का रिकॉर्ड बनाया है।
सवाल नंबर 11, किस हीरे को ब्रह्मा की आंख कहा जाता है? दोस्तों, दिए गए चित्र में जो हीरा है उसे काला हीरा कहा जाता है, जिसे ब्रह्म की आंख के रूप में भी जाना जाता है, जिसे भारत में एक मंदिर से चुराया गया था और 19वीं शताब्दी में रूस में तस्करी कर लाया गया था। ऐसा माना जाता है कि यह हीरा शापित है, क्योंकि कोई मालिक जिसके पास यह हीरा है उसने आत्महत्या की है। सवाल नंबर 12, जापान के लोग टॉयलेट में पानी कैसे बचाते हैं? दोस्तों, जापान के टॉयलेट पर ही हाथ धोने का सिंक लगा होता है ताकि हाथ धोने के बाद बचे हुए पानी का फ्लश में वापस उपयोग में हो सके। जापान इस तरह से हर साल लाखों लीटर पानी बचाता है। सवाल नंबर 13, पुराने समय में कबूतर चिट्ठी ले जाते थे, लेकिन उन्हें कैसे पता चलता था कि जाना कहाँ है? दोस्तों, पुराने समय में जो कबूतर चिट्ठी लेकर जाते थे वो होमिंग पिजन्स यानी हमेशा घर वापस लौटने वाले कबूतर होते थे। होमिंग पिजन्स कबूतर को किसी भी दिशा और कितनी भी दूरी से छोड़ा जाए वो हमेशा अपने घर की तरफ यात्रा करते हैं और घोंसले पर पहुंच ही जाते हैं। इसलिए इन कबूतर का यूज चिट्ठी पहुंचाने के लिए किया जाता था। सवाल नंबर 14, किस व्यक्ति के पास सबसे ज्यादा क्रेडिट कार्ड है? दोस्तों, कैलिफोर्निया के रहने वाले वॉल्टर कौनंग नाम के व्यक्ति के पास कुल एक हजार चार सौ सत्तानवे क्रेडिट कार्ड है। उनकी जेब का वजन 17 किलो तक है, जिसमें वह अपने एक हजार चार सौ सत्तानवे कार्ड रखते हैं। सवाल नंबर 15, कपड़े में चिंगम चिपक जाए तो कैसे छुड़ाए? दोस्तों, जिस कपड़े पर चिंगम चिपक गया है उसे हेयर ड्रायर के आगे रखें। गर्म हवा की वजह से चिंगम की पकड़ ढीली हो जाती है। कपड़े के ऊपर कार्डबोर्ड रख दे और उसके ऊपर गर्म प्रेस से आयरन करें। कपड़े के ऊपर आइस बैग या आप एक घंटे तक कपड़े को फ्रीजर में रख सकते हैं, चिंगम आसानी से निकल जाएगा। सवाल नंबर 16, किस देश में पुलिस की कार किराए पर मिलती है? दोस्तों, स्विट्जरलैंड में चोरों से अपने घरों को दूर रखने के लिए कोई भी व्यक्ति फर्जी पुलिस की कार किराए पर लेकर अपने घर के सामने खड़ा कर सकता है। सवाल नंबर 17, गौतम गंभीर ने लड़कियों की तरह बिंदी और कपड़े क्यों पहने थे? दोस्तों, सोशल मीडिया पर एक तस्वीर काफी वायरल हो रही थी जिसमें गौतम गंभीर दुपट्टा और बिंदी लगाए नजर आ रहे थे। दरअसल गौतम ने यह रूप हिजड़ा हब्बा के 7वें एडिशन के उद्घाटन के वक्त अपनाया था, जिसका आयोजन शेमारी सोसाइटी ने किया था। जब गौतम वहां पहुंचे तो इन्हीं लोगों की तरह ड्रेस पहने हुए थे। गौतम ने यह रूप देश में ट्रांसजेंडर के साथ समानता की आवाज उठाने के लिए बनाया है। सवाल नंबर 18, कौन सी जूते की कंपनी कचरे में से जूते बनाती है? दोस्तों, एडिडास कंपनी समुद्र में पड़े प्लास्टिक के कचरे को जूते बनाने में यूज कर रही है। एक जोड़ी जूते बनाने में 11 प्लास्टिक की बोतल की यूज की जा रही है और 2017 में उन्होंने ऐसी 10 लाख जोड़ी जूते बेचे भी है। सवाल नंबर 19, किस एयरपोर्ट के बीच से ट्रेन जाती है? दोस्तों, न्यूजीलैंड में एक ऐसा एयरपोर्ट है जिसे दुनिया का सबसे अजीबोगरीब एयरपोर्ट भी कहा जाता है। असल में गिस्बोर्न एयरपोर्ट के रनवे से रेलवे लाइन गुजरती है। यहाँ ट्रेन और प्लेन दोनों को चलाने से पहले ट्रैफिक कंट्रोलर से अनुमति लेनी होती है। कई बार यहाँ प्लेन को लैंडिंग के लिए इंतजार करना पड़ता है जब तक कि ट्रेन रनवे को पार न कर पाए।
सवाल नंबर 20, सबसे ज्यादा सालों तक जीने का रिकॉर्ड किस कुत्ते के नाम है? दोस्तों, सबसे ज्यादा जीवित रहने वाले एक कुत्ते की प्रजाति जिसका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल है, चिहुआ प्रजाति का एक कुत्ता है। वो कुत्ता 21 साल 600 दिन तक जीवित रहा था। सवाल नंबर 21, किस देश में शादी करने पर 1.5 लाख रुपए मिल रहे हैं? दोस्तों, इटली के लॉजियो में शादी करने वाले जोड़े को 2000 यूरो यानी करीब 1.5 लाख रुपए दिए जाएंगे। इस पैसे का इस्तेमाल शादी में होने वाले खर्च, खान पान, डेकोरेशन, वस्त्र आदि पर करना होगा। सरकार ने लॉजियो विथ लव नामक योजना के लिए 1.11 करोड़ का प्रावधान किया है। इसमें विदेशी पर्यटक भी इसका लाभ उठा सकते हैं। सवाल नंबर 22, कौन सा जानवर बॉडी दिखाकर फीमेल को आकर्षित करता है? दोस्तों, मादा कंगारू को इम्प्रेस करने के लिए नर कंगारू जानवर अपने बाइसेप और बॉडी दिखाता है। चित्र में आप नर कंगारू की आकर्षक बॉडी देख सकते हैं। सवाल नंबर 23, इंडियन रेलवे ने लड़की को किडनैप होने से कैसे बचाया? दोस्तों, पिछले वर्ष एक बच्ची को किडनैपर से बचाने के लिए भारतीय रेलवे ने अपनी एक्सप्रेस ट्रेन को लगातार 200 किलोमीटर तक चलाया ताकि किडनैपर बीच स्टेशन पर उतरकर भाग न जाए। इस ट्रेन को सीधा भोपाल रोका गया, जहां पता लगा कि किडनैपर उस बच्ची का पिता था जिसने अपनी पत्नी से बदला लेने के लिए बच्ची को किडनैप किया था। सवाल नंबर 24, सड़कों पर थ्री डी पेंटिंग क्यों बनाई गई है? दोस्तों, सोमिया और शकुंतला पाइया, जिन्होंने अहमदाबाद में सड़कों पर three D zebra crossing design की है, जिससे ड्राइवर्स को लगेगा कि आगे रोड ब्लॉक है, जिससे वो स्पीड को कम कर लेंगे। इस तकनीक से एक्सीडेंट कम हो जाएंगे और लोग आसानी से रोड पार कर पाएंगे। सवाल नंबर 25, चांदी के गिलास में पानी पीने के क्या फायदे हैं? दोस्तों, वैज्ञानिक और आयुर्वेदिक दोनों ही चांदी के गिलास में पानी पीने की सलाह देते हैं। चांदी के गिलास में पानी पीने के बहुत फायदे हैं जो इस प्रकार है। चांदी के गिलास में पानी पीने से गुस्सा कम आता है, दिमाग शांत रहता है और तनाव से मुक्ति मिलती है। शरीर में ठंडक बनाए रखता है और शरीर में सेल्स का निर्माण करता है। शरीर की आंतरिक सफाई करता है। यह लीवर और किडनी को स्वस्थ रखता है। चांदी के गिलास में पानी पीने से चेहरे की सुंदरता बढ़ती है। चांदी के गिलास में पानी रखने से पानी शुद्ध हो जाता है और बैक्टीरिया भी मर जाते हैं। पाचन क्रिया ठीक हो जाती है और कब्ज से छुटकारा मिलता है। चांदी के तत्व शरीर में चले जाते हैं, जिससे कई बीमारियों से छुटकारा मिलता है। इन्फेक्शन का खतरा नहीं होता। पित्त दोष दूर होते हैं। चांदी के गिलास में पानी पीने से सर्दी जुकाम से छुटकारा मिलता है।